नमस्कार दोस्तो आपका एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम अपने योट्यूब चैनल एश्रो ग्यान में दोस्तो आज हम अपनी वीडियो के अंदर आपको बताएंगे धोके बाज पती को सबक कैसे सिखाएं दोस्तो अगर आपका पती आपको दोखा दे रहा है आप अपने पती को सबक सिखाना चाहती हैं उनसे अपनी हर बात को मनवाना चाहती हैं दोस्तो आप अगर बहु ज़्यादा परेशान है अपने शादिशुदा जीवन के अंतर तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ वीडियो में लाज तक बने रही है दोस्तो शादिशुदा जिन्दकी की नीव को जो चीज़ सबसे ज़्यादा मजबूत करती है वह होता है आपसी विश्वास रिष्टे में प्यार से भी ज़्यादा जोड़े का एक दूसरे के प्रति वफादा रहना एहम है हलांकि कई जगे देखा जाता है कि दुनिया में कई ऐसी महिलाएं हैं जिन्होंने प्यार के कारण शादी की लेकिन बाद में पती ने उन्हें दूसरी महिला के लिए धोका दे दी है इस तीथी में फसने वाली महिलाई या तो समझोता करते हुए लवलेस मैरिस का भोज डोती रहती है या फिर अलग होने का फैंस ला कर लेती है इन दोनों ही परिष्टित्यों में जिन्दगी खराब होती है लेकिन सबसे जादा फरक पड़ता है उस महिला को जो अपना सब को छोड़कर अपने पती के लिए आती है सिर्फ पती का प्यार और मान समान पाने के लिए लेकिन दोस्तों जिन महिलाओं के पती उन्हें प्यार नहीं करते हैं उन्हें धोका देते हैं किसी दूसरी महिला के साथ संबंद बनाते हैं जिसके चलते महिला परिशान होती है और दोस्तों अपने पती को सबक सिखाने के लिए अपने दामपत्य जीवन को टूटने से बचाने के लिए तरह तरह के उपाय टोटके करने लगती है अगर आप भी उन महिलाओं में से हैं तो दोस्तों आप इस टोटके का परयोग अवश्य कीजिए इस से आप अपने पती को ही सबक नहीं सिखा सकती बलके आप अपने शादी शुदा जीवन को खुशाल बना सकती है दोस्तों यह वश्यकन बहुत सर्ल और परभावशाली है इसके परयोग से दामपत्य जीवन कभी भी नहीं तूट पाएगा इसके लिए आपको कुछ सामगरी के वशकता होगी दोस्तों सबसे पहले आपको अपने पती का कपड़ा लेना होगा और उनके दाएं पैर की मिट्टी आपको लेनी होगी बारा शंक मुद्रा थोड़ा सा लाल सिंदूर और बारा फूलदार लोग दोस्तों ये सबी सामान आपको असानी से मिल जाएगा जिस दिन भी आप इस वशके किर्या को करना चाहते हैं ध्यान रहे उस दिन शुकरवार होना चाहिए शुकरवार के दिन आप रातरी के समय इस कारह को करें करना क्या होगा आपको दोस्तों आपको सबसे पहले अपने हाथ में बारा शंक मुद्रा लेनी होगी और उनको एक मंतर से अभी मंतरीत करना होगा मंतर होगा मंतर जाप और कोडियों के उपर फूक मारने के बाद इन कोडियों को आप पती के कपड़े के अंदर रख दीजिए उसके बाद इन कोडियों के उपर थोड़ा सा लाल सिंधूर आपको डालना होगा और अपने पती के बाएं पैर के आपको मिट्टी डालनी होगी दोस्तो इसके साथ ही बारा लोंग आप रख दीजिए और दोबारा फिर इसी मंतर का आपको एक स्वाट बार चाप करना होगा उसके बाद एक पोटली बना कर अपने पास संभाल कर कहीं छुपा कर रख ले जब तक रखें जब तक आपको ये ना लगे कि आपके पती बदलने लगे हैं वैसे दोस्तो हर वशिकन का परभाव अलग-अलग होता है लिकिन ये जो वशिकन टोटका है इसका परभाव आपको साथ दिन के अंदर देखने को मिल जाएगा साथ दिन के अंदर अंदर आपका पती अगर आपको दोखा दे रहा है किसी प्राई इस तरी से प्रेम करता है तो दोस्तो जल चुटकारा मिल जाएगा आपका पती आपको चाहने लगेगा आपकी हर बात मानने लगेगा अपने शादी शुदा जीवन को टूटने से बचाने के लिए एक महिल अपने पती का वशिकन कर सकती है सिर्फ अपने शादी शुदा जीवन को बचाई रखने के लिए अगर आप भी उन में से हैं चाहती हैं शादी शुदा जीवन बचाई रखना पती का प्यार वापिस पाना तो दोस्तो इस टोटके का परयोग साफधानी से करें किसी तरह की जानकारी के लिए वीडियो सक्रीन पर दिये नंबर पर कोल करके भी हम समपरक कर सकते हैं आशा करते हैं वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों वीडियो में लाश तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यादा वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए शेयर कीजिए और हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले बेला आइकन अवश्य प्रेस कीजिए तक आने वाली वीडियो की नोटिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुन सेके